प्रेंड्स आज मैं अपने गार्डन में पूरे गार्डन में इस्प्रे करूंगी बहुत दिनों से मैंने इस्प्रे नहीं किया उसका कारण है कि बहुत ही हमारे इस ही विसकस में मिली बक्स लग गए थे तो मैंने इसको पूरा काट के ये चिली वाला ही चिली ही विसकस था इसमें चुट चुटे रेट कलर के पूलाते मैंने इसको पूरा बुंडा कर दिया पूरी इसकी प्रूनिंग कर दी और भी पौदों की है और उनको हटाना बहुत जरुरी था मिली बख्स को तो काटके उनको बहार प्रेका जाकर के और अब और मच्छर भी बहुत हो गए है है चुट चुटे भुंगे भी बहुत हो गए हैं तो अब मेरा गार्डन पूरा ही मांग रहा है यह क्यों और कि का आप दो कंड़ियू करती हूँ तो मेरी तो मैं अपना मिक्षर बनाती हूं फिर इस्प्रे मसीन से करके दिखाती हूं प्रेंस यह 20 लीटर की वाल्टी हमने भर लिये बड़ी कटी और इसमें यह हमने इसे को यूज करती हूं पूरे गार्डन में और उसके बाद उसके बाद देखे इसमें थोड़ा सा हम फंजिशाइट भी डालेंगे साफ का साफ का ही फंजिशाइट मैं यूज करती हूं इसको भी थोड़ा इसमें मिलाएंगे मिलाके इसको चला करके और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पुरा मिक्षर हमारा तयार हो गया है पूरी बाटी भर करके और अभी हम अपनी इस्प्रेयर मसीन से पूरे गार्डन पर इस्प्रे करेंगे और मेरी इस्प्रेयर मसीन है यह मैनुवल है ऐस से चलती है लेकिन बड़ी फोर्सफुल है बहुत आसानी से हो जाता है यह मेरी मुशीन रखी हुई है यह देखिए और अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ इसका यह जो पाइप है यह इसका यह डाल दिया जाएगा इसमें पाल्टी में और यह पढ़ गया है और इसको हमारे हजबेंट चलाएंगे और मैं इसको पकड़ के स्प्रे करूँगी काफी पड़ी रबड होती है इसमें तो एक जगे यह यही रखा रहेगा और हमारे पूरे गार्डन में यह काम करेगा फ्रेंट प्रेस चला रहे हैं हमारे रखन और यह देखें किस्नी पोस्त में उतर आएंगी इससे पोस्त मस्रीप करेंगा इससे बहुत जल्डी ही जो है इधर हमारे हजबर चलाते जा रहे हैं और रभध देख रहे हैं आपकाती बड़ी है बहुत बहुत आसानी से हमारे सारे प्लांट पूरे में गाइडन में करना है तो पूरे में यह हमारा हो जाएगा मशीन मैंने वहां से लीती कुछने में लीती इसका वीडियो मैं एक बार डाल किती हूँ आप मारे चैनल से मशीन के बारे में जानकारी प्राप कर सकते हैं इसको मुझे पूरे गाडन में यूस करना होता है इसको पूरे नहलाना है सायदे से अर इसका जगय करेंगे न तो जो गिरे होंगे क्वगें वो क्का जायंगे ये जो मैं इसे किसाइट यूज करती ये भी बहुत अट्रक्टिव है और ये साम का टाइम है इसके मैं फूब बुल्कुल जा चुती है साड़े पास च्छे बज रहे हैं और इसकी महत चार-पास दिन तक रहे थी यही हमारा वीडियो था तुपी साम कर रही थी इसलिए मैं इसलिए बनाया अच्छा लगा हो सब्सक्राइब की देगा सब्सक्राइब की देगा बाइब बाइब